next question number 10 देखे क्या कह रहा है काता है the 17th term of an AP exceeds its 10th term by 7 करने का मतलब कि जो कोई एक AP स्रीज है और उस AP का जो 17 टर्म है वह उस स्रीज के 10 में टर्म से कितना ज्यादा है साथ ज्यादा है तो उस स्रीज में find the common difference उस स्रीज का common difference क्या है तो आईए देखते हैं solution तो सबसे पहले हम देखते हैं कि question से हमें क्या information मिल रहा है या question क्या कह रहा है उसे हम sum up करने की कोशिस करते हैं तो from question क्या कह रहा है question से कि जो 17 टर्म है यानि 17 टर्म जो है वह दास्मा टर्म जो है उस से कितना ज्यादा है साथ ज्यादा है या question कह रहा है 17 टर्म exceeds by 7 कि से वही तो it's 10 टर्म या या question कह रहा है यानि question का यही जो है statement है तो इसके लिए आए देखते हैं we have that जो general formula है क्या an के लिए an equal to a plus an minus 1 into d तो आए पहले हम लेते हैं 17 हमें टर्म के लिए तो a 17 के लिए अगर हम लेते हैं तो क्या आता है a 17 equal to क्या आएगा a plus an के जगा चुकि 17 हमा टर्म है इसलिए 17 minus a into d या a 17 equal to a plus solar d यह है आ गया इसे हम माल लेते हैं equation first अब आए similarly क्या कर सकते हैं दास में टर्म के लिए क्या लिख सकते हैं a 10 के लिए a plus 10 minus 1 into d a 10 equal to a plus 10 में से जाएगा 9 d इसे माल लेते हैं equation second अब आए जो यह statement question में कह रहा था यह जो statement का mathematical interpretation था इसके अनुसार चलते हैं तो according to question according to question question में क्या कह रहा है कि जो 17 मा टर्म है वह दसराह में टर्म से 7 ज़्यादा है यानि कह सकते हैं a 17 minus a 10 equal to 7 अब आए a 17 के जगा हम क्या value रिख सकते हैं a plus solar d minus a 10 के जगा क्या लिख सकते हैं a plus 9 d equal to 7 और क्या लिख सकते हैं a plus solar d bracket remove करेंगे तो minus a minus 9 d equal to 7 अब यह minus a और plus a cancel हो जाएगा तो क्या बचेगा हमारा solar d में से 9 d चला गया तो किछना बच गया 9, 7, 16, 7 d equal to 7 इसलिए d equal to 7 upon 7 यानि 7 से 7 एक बार में कट जाएगा यानि 1 और हमें पता क्या करना था common difference पता करना था क्या क्या पता करना था common difference और d का value हमें कितना आया 1 यानि इसका common difference कितना है 1 क्यावा हमें पुक्पों में about